आज का जो टॉपिक है पहले से ही हम कंटेन्यू करते आ रहे हैं तो आज हम इंडियन फिलोसफर्स के बारे में चर्चा करेंगे पहली फिलोसफर्स तारभाई मौदक ठीक है तो इसमें जो कॉश्चन आता है वो पांच नमबर का ही आता है पंदरा माक्स में इसके लिए ज्य 1972-1973 जन्टिती और मित्विती है ठीक है तो यहां से स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जैसे पिछली वीडियो में किया था यहां सीधे सीधे पॉइंट्स लिखे गए हैं क्योंकि पांच नमबर का कोश्चन आता है सीधा समरी आपको बता द वहीं समय में वह गीजुबाई बाल मंदिर में शामिल हुई गीजुबाई बाल गीजुबाई एक और rud है उनके बारे में हम आगे पड़ेंगे तो उन्हेंने जहां से शुरुवात कि थी वह गीजुबाई का जो बाल मंदिर उन्हें ने खोला था वहाँपर श जाते थी केटर जोभी है करना जाते और उसके पस्राइब न हया घृत को श्वजशा देती जो पिछबे इलाक्तों में बच्चे होते थे वहाँ पर उनको ये शिक्षा देती थी इस आंगनवाडी में वह मॉन्टैंसरी के based education और सिधान के अधार पर शिक्षा प्रदान की जाती थी तो वहाँ जो वो education का इस्तमाल कर देती जैसे हमने मॉन्टैंसरी में पढ़ा था same as it is जैसे learning by doing खुद से ही वो सीखना learning through play play के साथ द्वारा सीखना तो उसकी जो मॉन्टैंसरी के जो सिधान थे वो उन पर अधारी शिक्षा दी जाती थी और साथ ही यहां लिगा था indigenous material ठीक है indigenous material क्या होते हैं यानि कि आसपास में उपलब्द चीजों से बच्चों को सिखाया करते थी जो भी बच्चों के आसपास चीजे होती थी वहां से वो सिखाते थी जैसे गैंची बाल्टी ठीक है ऐसे चीजों से वो सिखाती थी जो भी उनके वहां पर उपलब्द होती थी चीजे उनका मानना था कि बच्चा स्वैम करके सीखता है same as it is जैसे Montensory समस्तिदी वैसे ही इनका भी मानना था कि बच्चा जो है खुद करके एक्टिवीटी को खुद ही सीखता है ठीक है इसके पस्चाथ उनकी संकल्पना जो concept ने ने महारास्ट के कोसबाद में अकार लिया कोसबाद उनका एक प्रोग्राम था ठीक है तो वहाँ पर जो है उन्होंने ये चलाया था जो उनकी concept थी ठीक है तो कोसबाद क्या है कोसबाद एक ग्राम बाल शिक्षा केंद्र था एक गाउ में जो बाल शिक्षा पर केंद्र था एक सेंटर था आंगन वाड़ी ग्रामिन बच्चों के लिए खोले गई जिसमें तीन से छे साल के बच्चे थे ठीक है चाइल्ड हुड के स्टेजिस में आने वाले बच्चे थे प्री चाइल्ड हुड में यह स्कूल एक आंगन या पेड़ के नीचे या एक खुली जगा में खोला गया जो गाउ में ही था ठीक है पहले स्कूल्स जो थे वो चार दिवारी के अंदर नहीं होते थे वो या तो एक आंगर में हो सकता था पेड़ के नीचे हो सकता था या फिर कोई भी खुली जगा जहां पर लोग ना हो सिर्फ बच्चे हो वहां खोला जाता था और गाउ में ही होता था ताकि सारे आसपास के जितने भी गाउ है महां से बच्चे आ सकते ठीक है आंगर मारी के बच्चों को प्रशिक्षित मास द्वारा देखबाल दी जाते थी जो कम सेलरी लेते थी ठीक है आंगर मारी के जो बच्चे थे उनको ट्रेनर्स मतलब ट्रेंड जो माय होती थी उनके द्वारा देखबाल भी दी जाते थी जो कम सेलरी में लाई जाते थी ठीक है आंगनवारी में जिन मैटेरियल का उप्योग होता था जो भी सामगरी का यूज करते थे वे सरल होते थे थाकि बच्चे उसे स्वैम कर सके ठीक है यह मुझे लगता है समझाने की ज़रत हैं उनका मानना था कि अगर ब जाकों के बच्चे थे वो कोजबाद में आते थे ठीक है क्योंकि तारभाई मोदक यह मानते थे कि अगर क्योंकि स्कूल जो थे वो स्थाई होते हैं आज के जमाने में ठीक है एक ही जगा पर होते हैं और वहां से बच्चों को आना पड़ता है वहाँ पर लेकिन उनकी ये कलपना थी जो मारास्टर में आई थी ठीक है नेक्स्ट है उन्होंने गिजुबाई के साथ मिलकर प्री स्कूल टीचर ट्रेडिंग कॉलेज खोला ठीक है जहां पर बड़े लोगों को ट्रेनिंग दी जा दे थी ताकि बच्चों को वो पढ़ा सके 0-6 वर्ष के लि ठीक है जो Early Childhood Care and Education उनकी सारी सिक्षा के जो है बेस बना था और साथ ही साथ उन्होंने दो प्रकार की बालवाड़ी खोली थी ठीक है बालवाड़ी में एक केंद्रिय बालवाड़ी थी जो नोर्मल स्कूल के समान चलते थी जैसे आज चलते हैं एक स्कूल जैसे चलता है प पर पांच गण्टों के लिए ठीक है फूल जो रहते थे ऐसे में उसे केंद्रिय बालवाड़ी का रूप दिया और दूसरी थी आंगन बालवाडवाड़ी बालवाड़ी मैंने आपको समझा है वहा है सेम-डू सेम यह ओलवाड़ी एक आंगन में चलाई जा देती ृडि ते दिन होता था जैसे टूशन होता है वैसे में कह सकते हैं ना जहां शीशा कंगी बाल्टी कैंची और नैपकिन जैसे लोकल मैटेरियल उनके पास होते थे ताकि जो है बच्चों की जो भी परस्नालिटी डवलप्मेंट हो सकी ठीक है बच्चा स्वयम अपने थोड़े वह उन्हें सिखाया जाता था ठीक है वहां बच्चों को व्यक्तिकत साफसफाई पर ध्यान क्राफ्ट एंड आर्ट हैंडवक जो भी क्राफ्ट का काम होता है वो सारा शारीडिक शिक्षा इन सब पर जो भी आदते होती हैं वो उन्हें सिखाया जाती थी अपना स्वयम का प्रदान करने वाली अब रोल ऑफ टीचर यहां भी महतबून है हर किसी में रोल ऑफ टीचर आपको लिखना पड़ेगा रो एक अलग से अगर आप पॉइंट डालते हैं तो वहां टीचर की जो व्यू सिधा महां पड़ता है जिससे आपको अच्छे नंबर गेन हो सकते तो टीचर की जो रोल है वो आपको जरूर लिखना है पेपर में ठीक है एक सुविदा प्रदान करने वाली फैसिलीटर प्रदान करने वाली एक माली की तरह हो सकते हैं जैसे फ्राइडरिश फ्रॉइबल ने बोला था कि एक गार्णर की तरह हो ठीक है और बच्चों के लिए स फिलोसफिर्स हैं वो सेम ही समझते हैं ठीक है और एक निरिक्षक के रूप में भी होती है ठीक है ताकि वो अपनी डैरी में नोट कर सके कि बच्चा यहां पर इस एक्टिविटी को करने में अटक रहा है तो मुझे क्या करना चाहिए ठीक है यहां शिक्षक की भूमिका भ जरूरतों को पूरा करना चाहती थीं ठीक है जो बच्चो की जो रियल निच्टिविटों की जरूरत क्या है उनको पूरा करना चाहती थी ठीक है जैसे कसबाई बच्चे की और एक अर्बन जगा पर रहने वाले बच्चों में दोनों की ज़रुतों में बहुत डिफरेंस होता है तो वो इस जो डिफरेंस था उनको हटाना चाहती थी ठीक है ताकि बच्चे का जो विकास है वो अच्छी तरह से हो पाए तो यहां कतम करते हैं ताकि बच्ची तरह बाच्ची तरह से हो यह फितना चाहती है